स्वागत ते सबका मेरे एडूप चनल में इश्टे वीत मियमें और मैं हूँ आसी सुकलावाज हम चर्चा करने वाले हैं तो यह देखा जाता है आज के जमाने में कि डेरी टेक्नोलोजी से अगर आप डेरी इंजिनिंग वगरा से आप बीटेक या डिप्लोमा या ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट वगरा कर रहे हो तो आप मतलब बेकार का काम कर रहे हो जबकि हाला की ऐसा बिलकुल नहीं है मैं आपको बताऊंगा डिटेल में ऐसा क्यों नहीं है मेरे पास तर्क है अगर आपको कुछ फिर भी गलर लगता तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे कमेंट कर सकते हैं मालनी जी आप बीटेक वगरा कर रहे हैं तो अगर जॉब निकलती हजार लोगों की पहुंचते उसमें लाख लोग है एक हजार की जॉब एक लाख लोग पहुंचे बड़े कम लोगों को जॉब मिलने वाली है ठीक है अब बात करें डेली टेकलों जीवी जो निकली हजार की और पहुंचते जादा जादा दस जार है मतलब उससे कमडिशन बहुत कम है हाला कि आप इसका क्रेज बढ़ रहा दिरे लोगों को बात समझ में आ रही है कि सिर्फ बीटेक मेकेनिकल या सिविल में या इलेक्रिकल में डिपलोमा आपका सिविल में या आप आई टी आई सिर्फ आप प्रिपलोमा आप किसी और से कर लो मलिंशिय तेकनोल जहां पर इतने जादा इस्टूरे Ukrainian नहीं है आपका कमडिशन कम होगा और आपको जॉब मिलेगी अब आप वही घिसे पटे प्लानस पर चलते रहेंगे तो कभारी कब तक आपको जो मिल पाएंगी लिमिटेड वेकेंशियां होती है और उसमें कंपडिशन बढ़ जाता है और डेनरी टेक्नोलोजी अगर आप माली आपको इंट्रेस्ट है इन चीजों में थोड़ी यह हम कहें हैं कि थोड़ी नेचुरल चीजे हैं और इनकी हर इंसान को आप सकता ह आप किसी गाहूं में रहते हो आप किसी एक SPACIAL CITY में रहते हो आप एकड़म जली, BANGलोर या किसी और एक अची Metro सिटी में आप रहते हो हिद्दबाद में रहते हो कहीं भी रहते हो तो आप कंसम चाय तो पीते ही होंगे दूद नहीं पीते होंगे आज के बच्चके बच् तो आपके mostly 20-25 घरों में किसी एक के पास ऐसा हो तो बांकी लोग चाहे तो पियेंगे यह दूद्ध तो आएगा ही अब देखो यह कितनी बड़ी इंडरस्टी है इंडिया हो गई, सारे कंट्रियों में इसकी चाहे की अध़त अंग्रेजों ने डाल लखी है मतलब मेरा यह है कि डेरी टेकनलोजी आज के टाइम की एक बढ़ती हुई ट्रेड है आप हर किसी के रट्टूत होता ना बनिये मेरे बड़े भाईया ने यह किया मेरे गाउं के लड़के ने यह किया सिविल इंजिनिस है किया तो मैं डेरी टेकनलोजी करूँगा यह तो मेरे क्रेज खराब हो जाने वाली बात ऐसा कहीं कुछ नहीं एक बहतरीन अपोरचुनटी आज की जमाने में इसकी निकलने के आने वाली यह फीचर में इसका एक ब्राइड रोल है तो मैं डेरी टेकनलोजी के उपर बात करने वाला हूँ तो देखेंगे इसमें अपने वीडियो में कि आप कहां कहां से डेरी टेकनलोजी की इंजिनिंग की डिगरी कर सकते हैं कहां से आप डिपलोमा कर सकते हैं से आप पोश्ट को एम्टेक वगएरा कर सकते हैं सारी चीज़ देखेंगे और आपकी जॉब की रेंच क्या होगी आपको किन किन कंपणियों में जॉब मिल सकता हैं और आप किस किस युनिश्टी वगएरा से डिपलोमा या फिर बीटेक या डेरी टेकलोलोजी से कोई और को आपको कि अगर चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब कर लिए ताकि फीचर में आपको बहुत ज़्यजा फायदा हो सके और कुछ दिनों में आपका यह जो फैवरेट चैनल है अपनी वेबसाइड लॉंच करने वाला है तो कुछ दिनों बाद ही आप इसक में इनकी हमने फोटो लगाई बड़ी सुंदर फोटो की बलर करके लगाई गई है ठीक है तो एक आंगे देखते हैं इनी से सारी सब कुछ निकलने वाली है जो यह दूद बगएरा मिलक आएगा उसी के बारे में सब कुछ किया जाएगा पास्टिगर्त किया जाएगा उस वेलूस इंटर्म ्डैडरी टेकनलोजी तो डैडरी टेकनलोजी क्या होतीं है कि दूद से कई स्प्राकेख करके इसकी कई सारे प्रोडॉक्ट बनाना बटर बनता है, मठडा बनता है, तो ये सारी चीज़ेँ को बनाना और दूद में जो हानी कारक्त तद्व हो जाती эфф? तो आपको यही काम करने वाला है उसका कैसे पास्चिकरन किया जाए कैसे हम अच्छे उसे रख सकें कहां कहां इसका सप्लाई कर सकते हैं यह सारी चीजें आपकी डेरी टेक्नलोजी के अंतरगत आएंगे ठीक है तो हम देख लेते हैं कि आपको डिप्लोमा प्रोग्राम कौन कौन से कर सकते हैं आप डेरी टेक्नलोजी में डेरी इंजिनिंग में आप डिप्लोमा प्रोग्राम आपके पास कौन कौन से तो देखें डिप्लोमा इन डेरी टेक्नलोजी में आप डिप्लोमा कर सकते हैं इस ट्रेड में भी आप डिप्लोमा कर सकते हैं आपकी इंडस्ट ठीक है तो डेरी इंजिनिंग इन चार तरह की आपके पास डिपलोमा रहेंगे आप इसमें कोई भी डिपलोमा वगयरा करके इस इंडरेश्टिय में अपना कदम रख सकते हैं अब देख लेते हैं अगर आप बीटेक वगयरा करते हैं U.G का मतलब undergraduate program तो देखिये B.Tech in Dairy Technology and B in Dairy Technology तो आप B.Tech या B.E. वगयरा इससे कर सकते हैं Under graduate मतलब कि जिसे हम कहते हैं graduate program ना तुभी इंटेडर में आप graduation कर सकते हैं technology में भी graduate हो सकते हैं अब इसके बाद अगर आप post graduate होना चाहते हैं इसी में तो post graduate मैंने या डाला नहीं है आप post graduate के लिए भी आप mtech के लिए बहुत सारी इसमें वेकेंसिया हैं बहुत सारे college इंस्ट्यूट है जो provide कराते हैं आप mtech वगरा भी इस technology technology से कर सकते हैं ठीक है क्योंकि यह degree आपके पास जितनी होगी experience आपके पास जितना होगा उतनी अच्छी लेवल की आपको job मिलने वाली उतनी अच्छी आपकी salary होने वाली the diploma जो आपने graduate करके रखें और जो आपने आपको mtech वगरा provide कराते हैं मतलब डिप्लोमा graduate पोस्ट गराते हैं तो देखिए national dairy research institute करनाल यह number one institute है अगर आप इससे करते हैं तो आपके पास job की कभी कोई कमी नहीं रहेगी आई guarantee ठीक है तो national dairy research institute यह बड़ा बहतरीन भारत का एक dairy research institute है इसमें अगर आप इससे आप कर लेते हैं बी टेक या पोस्ट गरेजुट डिप्लोमा वगएरा या कुछ भी इससे आगर आप करते हैं तो आप अगर एक अच्छे सी हैं ठीक है तो और देख लेते हैं इगनू open university इससे भी आप कर सकते हैं ठीक है यह तो काफी अच्छी है आज की जमाने में इसका क्रेज बढ़ता जा रहा है क्योंकि यह जो है ना education जो distance education उसे बढ़ावा देती है तो आज की जमाने में हर कोई अपने घर में या इस पास काम करता रहता है हो सकता है उसके पास school college जाने का time ना हो तो आप इससे भी कर सकते हैं ठीक इसके बद वैरिस जो इस स्टेट की polytechnics college है तो वह भी अपने अपने में dairy engineering से आपको डिप्लोमा वगएरा कराते हैं आप UP क्यों आप MP क्यों आप भिहार क्यों कहीं के भी हो तो dairy technology उसमें होती है आप वहां से डिप्लोमा वगएरा कर सकते हैं तो मैंने जो इसके common institute थे जो famous हैं और थोड़े अच्छे हैं उनकी बारे मैंने आपको बताए आप यहां यहां से कौन कौन से रहेंगे अमूल का नाम किसने नहीं सुना होगा हर को जानता है इसमें आपको एक बेहतरीन जोब मिल सकती है domest ile यह तो यह ने तो इसमें आपको एक बेहतरीन आमांट की एक बेहतरीन जोब मिल सकती holiday इसका परचार भी आज कर देख आई और तो बड़ा पर ज़्यदा famous है तो यह सब चीजें जो है ना आप इसमें रोजगार आपको मिल सकता है वर्डलाल में भी आपको रोजगार की संभावना पूरी रहेगी ठीक इसके बाद Reliance Industry भी इस छेतर में आगे आई है Dairy Engineering में तो आपको Reliance Industry में भी जौब मिल सकती है Metro Dairy इसमें भी आपको जो है ना एक अच्छी बेतरीन जौब मिल सकती है ITC Food Division इसमें भी आपको एक बेतरीन जौब मिल सकती है ठीक है आँगे देख लेते हैं यह मैं आपको कंपनियां वगरा बता रहा हूँ Hence इसमें भी आपको एक बेतरीन जौब मिल सकती है Kumpy FD सुधा करके चलती है já तो इसमें भी आपको एक बेतरीन जौब मिल सकती है इसके बाद और देख लेते हैं नमस्ते इंडिया यह Dairy Engineering के छेत्र में दूद वग़रा pasture करके Milk मिल बाजारमें लेके आती है बटर वग़ए आप लाती घी वगएरा भी आजकल तो ये लेके आती हैं तो इसमें आपको एक बेतरी जॉब मिल सकती है इसका नाम किसने नहीं सुना होगा किसने चोकलेट नहीं खाई होगी इसमें भी आपको एक बेतरी जॉब मिल सकती है तो मैंने कुछ जो प्रमुक कंपनिया उसके नाम आपको दिये इसमें आपको jobs वगयरा मिल सकती है आप बात कर लेते हैं salary की क्योंकि पैसा नहीं होगा तो काम नहीं चलेगा तो पैसे बात कर लेते हैं आपकी salary कितने होने वाली है salary salary के बात करते हैं अगर आप यह depend करती है आपका experience कितना नाम experience और आपके पास जो है degrees वगयरा आपके पास diploma है या degree है या आपके पास post graduate है तो उसके हिसाब से salary matter करती है अगर आप diploma करके जाते हैं इन उपर लिखी कंपनियों में अगर एक कंपनिया में जाते हैं तो आपकी जो जाब मिलेगी diploma holders की वो करीब करीब 15,000 से लगा के वही 25,000 तक वेरी करीगी पर मन्त के मैं बात बता रहा हूं 15,000 से 25,000 रुप है पर मन्त की आपको diploma करके जाते हैं किसी अच्छी कंपनी में तो आपको इतनी salary की job वगरा मिलने वाली इसके बाद अगर आप graduate होके जाते हैं इसी कंपनी में तो आपकी starting वही 25,000 से शुरुआत होगी और करीब 45,000 तक आपको salary मिलने वाली है ठीक है और जैसे जैसे आपको experience बढ़ता जाएग आपके पद ओधे बढ़ते जाएंगे आप उचरी पद पर पहुंचते जाएंगे वैसे वैसे आपकी salary बढ़ती जाएगे अगर आप post graduate वगरा कर लेते हैं तो आपकी salary 45,000 से करीब करीब सुरुआत होके आपकी salary में बता रहा हूँ 60,000 के करीब करीब तक आपकी जा सकती ह अगर आप इससे mtech वगरा करके इसमें job की सुरुआत करते हैं तो मैंने आपको बता दिया आप जितने अच्छे इंस्ट्यूट से करेंगे और जितने अच्छी degree लेके करेंगे आप graduate होंगे आप post graduate होंगे तो उतना ही आपको अच्छी vacancy वगरा मिलेगी एक अच्छी salary मामनाई मिल सकती हैं लेकिन आप इस फिल्ड में तभी जाएं जब आपको interest हो SCGO में अगर आपको मसीनों से interest तो आप mechanical engineering वेरा हम जा सकते हैं लेकिन आप थोड़ा अगर गाउं दियान से बिलॉंग करते हैं आपने कुछ ऐसा किया है आपने आपको कम से कम गाय भैस दूना आता है आपको इनके बारे में मोटी मोटी सारी बाते पता है और आप इसमें interest भी रखते हैं ठीक है कि आपके पास यह पस उपालन का वेवसाय भी अगर आपने कभी देखा आपके दिमाग में आया है कि कभी ऐसा करके कुछ पालन हम वेवसाय करेंगे दूद की dairy खोलेंग भाइसों के चट्टे तो उसमें क्या होता है बहुत सारे सहरेों के आसपास लोगों को दूद की supply होती है तो यह भी एक क्या चलो इससे लिख देते हैं बड़ा important यह तो मैंने company की बारे में बात कर दी लेकिन self-employed जो आजकल नरेंद मोदी जी बड़ा बढ़ावां दे रह देंगे 7-7, 10, 12, 15, 20 आसपास के लोगों को भी रोजगार देंगे अगर आप भाइस के चट्टे वगरा कुछ ऐसा लोकल में खोलते हैं आप किसी सहर में खोलते हैं आपका खुद का बिजनिस रहेगा और आप कुछ लोगों को रोजगार भी देंगे और आपको कहीं इध पूर संभावना है आप खुद को भी और उनको भी लगा सकते हैं इस रोजगार में ठीक है तो अपने इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं मिलते हैं आप से अगली वीडियो में कोई अगर दिक्कत कोई समस्या हो तो आप निसंग कोच कमेंट बॉक्स में कमेंट करें हम तर उसका reply जरूर देंगे और इस वीडियो में इतना ही वंदे मात्रम